National insurance company limited AO परीक्षा पाँच छः दो हज़ार सत्रह का हल प्रश्न पत्र संख्यात्मक अभियोग्यता स्मृति पर आधारित। निर्देश प्रश्न एक से पाँच तक इन प्रश्नों के प्रत्येक में एक संख्या श्रेणी दी गई है। प्रत्येक दी गई श्रेणी में एक संख्या लुप्त है, लुप्त संख्या को ज्ञात कीजिए। प्रश्न एक, श्रेणी है सात, दस, पंद्रह, चौबीस, उनतालीस, प्रश्न चिन्ह। विकल्प ए बावन, बी पचास, सी तिरसठ, डी बासठ, ई इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी बासठ। हल, श्रेणी में सात प्लस तीन दस दस प्लस पाँच पंद्रह पंद्रह प्लस नौ चौबीस चौबीस प्लस पंद्रह उनतालीस उनतालीस प्लस तेईस बासठ। प्रश्न दो, श्रेणी है एक सौ चार, तीन सौ, चार सौ उनहत्तर, छः सौ तेरह, सात सौ चौंतीस प्रश्न चिन्ह। विकल्प ए नौ सौ बयासी, बी सात सौ पंद्रह, सी आठ सौ चौंतीस, डी सात सौ पचपन, ई इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी आठ सौ चौंतीस। हल एक सौ चार प्लस चौदह का स्क्वायर तीन सौ, तीन सौ प्लस तेरह का स्क्वायर चार सौ उनहत्तर, चार सौ उनहत्तर प्लस बारह का स्क्वायर छः सौ तेरह, छः सौ तेरह प्लस ग्यारह का स्क्वायर सात सौ चौंतीस, सात सौ चौंतीस प्लस दस का स्क्वायर आठ सौ चौंतीस। उत्तर सी। प्रश्न तीन, श्रृंखला है पाँच नौ सत्रह तैंतीस पैंसठ प्रश्न चिन्ह। विकल्प ए एक सौ सत्ताईस, बी नौ दशमलव सात, सी एक सौ उनतीस, डी सत्यासी। सही उत्तर है विकल्प सी एक सौ उनतीस। हल पाँच प्लस चार नौ, नौ प्लस आठ सत्रह, सत्रह प्लस सोलह तैंतीस, तैंतीस प्लस बत्तीस पैंसठ, पैंसठ प्लस चौंसठ एक सौ उनतीस। उत्तर सी। प्रश्न चार, श्रृंखला है नौ इक्कीस पैंतालीस इक्यासी एक सौ उनतीस प्रश्न चिन्ह। विकल्प ए एक सौ सत्तासी, बी एक सौ निन्यानवे, सी एक सौ सतहत्तर, डी एक सौ नवासी, ई इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी एक सौ नवासी। हल श्रृंखला में नौ प्लस बारह इक्कीस, इक्कीस प्लस चौबीस पैंतालीस, पैंतालीस प्लस छत्तीस इक्यासी, इक्यासी प्लस अड़तालीस एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस प्लस साठ एक सौ नवासी। उत्तर डी। प्रश्न पाँच, श्रृंखला है बारह सोलह बत्तीस अड़सठ एक सौ बत्तीस प्रश्न चिन्ह। विकल्प ए एक सौ छियानवे, बी दो सौ बत्तीस, सी दो सौ छिहत्तर, डी दो सौ तेरह, ई इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी दो सौ बत्तीस। हल बारह प्लस चार सोलह, सोलह प्लस सोलह बत्तीस, बत्तीस प्लस छत्तीस अड़सठ, अड़सठ प्लस चौंसठ एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस प्लस सौ दो सौ बत्तीस। उत्तर बी। निर्देश प्रश्न छह से दस।
यहाँ एक सारणी दी गई है, इसका ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और दिए गए प्रश्न के उत्तर दीजिए। वर्ष 2000 उत्पादित अंडों के फार्म दर्जनों में। फार्म ए 420, बी 360, सी तीन सौ छियानवे, डी पाँच सौ अट्ठाईस, ई चार सौ बयानवे, एफ चार सौ चवालीस। वर्ष 2001 फार्म ए पाँच सौ चौंसठ, बी चार सौ बयानवे, सी पाँच सौ छिहत्तर, डी छः सौ बारह, ई पाँच सौ छिहत्तर, एफ पाँच सौ चालीस। वर्ष 2002 ए पाँच सौ अट्ठासी, बी छः सौ बारह, सी छः सौ चौबीस, डी छः सौ अड़तालीस, ई पाँच सौ छिहत्तर, एफ पाँच सौ चौंसठ। वर्ष 2003 फार्म ए 600, बी 660, सी 648, डी 636, ई 612, एफ 600। वर्ष 2004 ए 648, बी 708, सी छः सौ चौरासी, डी छः सौ बहत्तर, ई छः सौ साठ, एफ छः सौ बहत्तर। वर्ष 2005 फार्म ए 732, बी 744, सी 720, डी सात सौ छप्पन, ई सात सौ आठ, एफ सात सौ बीस। सारणी समाप्त। प्रश्न छः वर्षों के दौरान फार्म डी द्वारा उत्पादित अंडों की औसत संख्या क्या है? विकल्प ए सात हजार सात सौ तीन, बी सात हजार सात सौ, सी सात हजार सात सौ चार, डी सात हजार छः सौ चार। सही उत्तर है विकल्प सी सात हजार सात सौ चार। हल अभीष्ट औसत बराबर पाँच सौ अट्ठाईस प्लस छः सौ बारह प्लस छः सौ अड़तालीस प्लस छः सौ छत्तीस प्लस छः सौ बहत्तर प्लस सात सौ छप्पन बटे छः गुणा बारह बराबर सात हजार सात सौ चार। प्रश्न सात, वर्ष 2003 में फॉर्म बी द्वारा उत्पादित अंडों का लगभग प्रतिशत फॉर्म बी द्वारा दिए गए वर्षों में से उत्पादित अंडों का कितना है? ए अठारह, बी सोलह, सी उन्नीस, डी बीस, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प ए अठारह। हल अभीष्ट प्रतिशत बराबर छः सौ साठ गुणा सौ बटे तीन सौ साठ प्लस चार सौ बयानवे प्लस छः सौ बारह प्लस छः सौ साठ प्लस सात सौ आठ प्लस सात सौ चवालीस बराबर छियासठ हजार बटे तीन हजार पाँच सौ छिहत्तर प्रतिशत बराबर अठारह दशमलव चार पाँच प्रतिशत बराबर लगभग अठारह प्रतिशत।
प्रश्न आठ, वर्ष 2005 में फार्म ए से फार्म बी द्वारा उत्पादित अंडों के दर्जन का क्रमशः अनुपात क्या है? विकल्प ए उनसठ अनुपात इकसठ, बी तैंतालीस अनुपात उनसठ, सी इकसठ अनुपात अट्ठावन, डी इकसठ अनुपात उनसठ। सही उत्तर है विकल्प डी इकसठ अनुपात उनसठ। हल अभीष्ट अनुपात बराबर सात सौ बत्तीस बटे सात सौ आठ बराबर इकसठ अनुपात उनसठ। प्रश्न नौ, वर्ष 2000 में फार्म ए, बी व सी द्वारा मिलकर उत्पादित अंडों के दर्जन का समान वर्ष में फार्म डी, ई और एफ द्वारा मिलकर उत्पादित अंडों के दर्जन से क्रमशः अनुपात क्या है? ए साठ अनुपात चालीस, बी इकसठ अनुपात उनचास, सी उनचास अनुपात इकसठ, डी इकसठ अनुपात उनसठ, ई सात अनुपात इकसठ। सही उत्तर है विकल्प सी उनचास अनुपात इकसठ। हल वर्ष 2000 में फार्म ए, बी व सी से उत्पादित अंडे बराबर 420 प्लस 360 प्लस तीन सौ छियानवे बराबर ग्यारह सौ छिहत्तर। इसी वर्ष में फार्म डी, ई व एफ से उत्पादित अंडे बराबर 528 प्लस चार सौ बयानवे प्लस चार सौ चवालीस बराबर चौदह सौ चौंसठ। इसलिए अभीष्ट अनुपात बराबर ग्यारह सौ छिहत्तर बटे चौदह सौ चौंसठ बराबर उनचास अनुपात इकसठ। प्रश्न दस, वर्ष 2001 तथा वर्ष 2004 में मिलकर सभी फार्मों द्वारा उत्पादित अंडों की कुल संख्या के मध्य अंतर क्या है? ए 8204, बी 8208, सी 8200, डी छह सौ चौरासी। सही उत्तर है विकल्प बी 8208। हल अभीष्ट अंतर बराबर कोष्ठक में पाँच सौ चौंसठ प्लस चार सौ बयानवे प्लस पाँच सौ छिहत्तर प्लस छः सौ बारह प्लस पाँच सौ छिहत्तर प्लस पाँच सौ चालीस कोष्ठक बंद माइनस दूसरे कोष्ठक में छः सौ अड़तालीस प्लस सात सौ आठ प्लस छः सौ चौरासी प्लस छः सौ बहत्तर प्लस छः सौ साठ प्लस छः सौ बहत्तर कोष्ठक बंद गुणा बारह बराबर छः सौ चौरासी गुणा बारह बराबर आठ हज़ार दो सौ आठ। प्रश्न ग्यारह, टॉम ने रुपए बावन हजार से एक व्यापार प्रारंभ किया और चार महीनों के बाद हैरी ने रुपए उनतालीस हजार से उसके साथ मिल गया। वर्ष के अंत पर हैरी ने कुल लाभ में से कुल रुपए बीस हजार प्राप्त किए, जिसमें व्यापार को व्यवस्थित करने के लिए लाभ का एक बटा चार अतिरिक्त कमीशन शामिल है। टॉम को मिलने वाला लाभ क्या है?
ए चालीस हज़ार, बी बीस हज़ार, सी तीस हज़ार, डी पचास हज़ार, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त। सही उत्तर है विकल्प बी बीस हज़ार। हल, टॉम और हैरी द्वारा व्यापार में लगाए गए धन का अनुपात बराबर बावन हज़ार गुणा बारह अनुपात उनतालीस हज़ार गुणा आठ बराबर दो अनुपात एक। माना यदि कुल प्राप्त लाभ रुपए एक्स हो तो प्रश्नानुसार तीन एक्स बटे चार गुणा तीन प्लस एक्स बटे चार बराबर बीस हज़ार, इसलिए दो एक्स बटे चार बराबर बीस हज़ार, इसलिए एक्स बराबर रुपए चालीस हज़ार, इसलिए टॉम का लाभ बराबर रुपए तीस हज़ार गुणा दो बटा तीन बराबर रुपए बीस हज़ार। प्रश्न बारह। तीन विज्ञान कक्षाओं ए, बी व सी में एक जीवन विज्ञान परीक्षण लिया गया। कक्षा ए का औसत स्कोर तिरासी है, कक्षा बी का औसत स्कोर छिहत्तर है, कक्षा सी का औसत स्कोर पिचासी है, कक्षा ए और बी का औसत स्कोर उन्यासी है तथा कक्षा बी और सी का औसत स्कोर इक्यासी है, तो कक्षाओं ए, बी व सी का औसत स्कोर है। विकल्प ए अस्सी, बी अस्सी दशमलव पाँच, सी इक्यासी, डी इक्यासी दशमलव पाँच, ई इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प डी इक्यासी दशमलव पाँच। हल, माना कक्षा ए, बी और सी में छात्रों की संख्या क्रमशः एक्स, वाई और जेड है, तब कक्षा ए का कुल स्कोर बराबर तिरासी एक्स, कक्षा बी का कुल स्कोर बराबर छिहत्तर वाई, कक्षा सी का कुल स्कोर बराबर पिचासी जेड। तब ए प्लस बी बटे एक्स प्लस वाई बराबर उन्यासी, तिरासी एक्स प्लस छिहत्तर वाई बराबर उन्यासी एक्स प्लस उन्यासी वाई। ए व बी का मान रखने पर चार एक्स बराबर तीन वाई, इसलिए एक्स बराबर तीन वाई बटे चार, बी प्लस जी बटे वाई प्लस जेड बराबर इक्यासी, छिहत्तर वाई प्लस पिचासी जेड बटे वाई प्लस जेड बराबर इक्यासी, छिहत्तर वाई प्लस पिचासी जेड बराबर इक्यासी वाई प्लस इक्यासी जेड। बी व सी का मान रखने पर चार जेड बराबर पाँच वाई, जेड बराबर पाँच वाई बटे चार। कक्षा ए, बी व सी का अभीष्ट औसत स्कोर बराबर A plus B plus C बटे x plus Y plus Z बराबर तिरासी एक्स प्लस छिहत्तर वाई प्लस पिचासी जेड बटे x plus Y plus Z. A plus B plus C का मान रखने पर तिरासी गुणा तीन वाई बटे चार प्लस छिहत्तर वाई प्लस पिचासी गुणा पाँच वाई बटे चार बटे तीन वाई बटे चार प्लस वाई प्लस पाँच वाई बटे चार। एक्स व जेड का मान रखने पर दो सौ उनचास वाई प्लस तीन सौ चार वाई प्लस चार सौ पच्चीस वाई बटे चार बटे तीन वाई प्लस चार वाई प्लस पाँच वाई बटे चार बराबर नौ सौ अठहत्तर बटे बारह बराबर इक्यासी दशमलव पाँच।
प्रश्न तेरह, दो वर्ग एक चेस बोर्ड पर यादृच्छिक रूप से चुने गए हों तो वे एक भुजा में समान हैं कि प्रायिकता क्या है? विकल्प ए एक बटा बत्तीस, बी एक बटे अठारह, सी एक बटे तिरसठ, डी एक बटे छत्तीस, ई एक बटे छप्पन। सही उत्तर है विकल्प बी एक बटे अठारह। हल, कुछ इच्छित परिणाम बराबर कोष्ठक में चार गुणा दो प्लस चौबीस गुणा तीन प्लस छत्तीस गुणा चार बराबर आठ प्लस बहत्तर प्लस एक सौ चवालीस बराबर दो सौ चौबीस। कुल परिणाम बराबर चौंसठ गुणा तिरसठ बराबर चार हजार बत्तीस। अभीष्ट प्रायिकता बराबर दो सौ चौबीस बटे चार हजार बत्तीस बराबर एक बटे अठारह। निर्देश प्रश्न चौदह से अठारह। निम्न ग्राफ को समझिए और निम्न प्रश्न के उत्तर दीजिए। ग्राफ में विभिन्न कंपनी द्वारा प्रतिशत व्यय दर्शाया गया है। कंपनी ए तीस प्रतिशत, बी अठारह प्रतिशत, सी नौ प्रतिशत, डी ग्यारह प्रतिशत, ई सत्रह प्रतिशत, एफ पंद्रह प्रतिशत। कुल व्यय बराबर चालीस करोड़। पी प्रतिशत बराबर आय माइनस व्यय बटे व्यय गुणा सौ। कंपनी ए लाभ प्रतिशत चालीस, बी पच्चीस, सी पचास प्रतिशत, डी साठ प्रतिशत, ई सत्तर प्रतिशत, एफ अस्सी प्रतिशत। प्रश्न चौदह, कंपनी ए की आय क्या है? ए इक्कीस दशमलव छह करोड़, बी सोलह दशमलव आठ करोड़, सी बाईस दशमलव चार करोड़, डी सत्ताईस दशमलव पाँच करोड़। सही उत्तर है विकल्प बी सोलह दशमलव आठ करोड़। हल, प्रश्नानुसार कंपनी ए का व्यय बराबर चालीस गुणा तीस बटे सौ बराबर बारह करोड़, इसलिए कंपनी ए की आय आई ए बराबर चालीस गुणा बारह बटे सौ प्लस बारह करोड़ बराबर चार दशमलव आठ प्लस बारह करोड़ बराबर सोलह दशमलव आठ करोड़। प्रश्न पंद्रह, कंपनी सी, डी और एफ के कुल लाभ का योग क्या है? ए बारह करोड़, बी दस दशमलव चार आठ करोड़, सी बारह दशमलव चार छह करोड़, डी नौ दशमलव दो चार करोड़, ई आठ दशमलव छह चार करोड़। सही उत्तर है विकल्प डी नौ दशमलव दो चार करोड़। हल, कंपनी सी की आय बराबर पचास गुणा तीन दशमलव छह बटे सौ प्लस तीन दशमलव छह बराबर एक दशमलव आठ प्लस तीन दशमलव छह बराबर पाँच दशमलव चार करोड़। कंपनी डी की आय बराबर साठ गुणा चार दशमलव चार बटे सौ प्लस चार दशमलव चार बराबर दो दशमलव छह चार प्लस चार दशमलव चार बराबर सात दशमलव शून्य चार करोड़। कंपनी एफ की आय बराबर अस्सी गुणा छह बटे सौ प्लस छः बराबर चार दशमलव आठ प्लस छः बराबर दस दशमलव आठ करोड़, इसलिए अभीष्ट शुद्ध लाभ बराबर पाँच दशमलव चार माइनस तीन दशमलव छः प्लस कोष्ठक में सात दशमलव शून्य चार माइनस चार दशमलव चार प्लस कोष्ठक में दस दशमलव आठ शून्य माइनस छः बराबर एक दशमलव आठ प्लस दो दशमलव छः चार प्लस चार दशमलव आठ शून्य बराबर नौ दशमलव दो चार करोड़। पृष्ठ एक सौ इक्यासी। प्रश्न सोलह, सभी छह कंपनियों के कुल आय और कुल व्यय के मध्य अंतर ज्ञात कीजिए। ए उनतीस दशमलव पाँच करोड़, बी पच्चीस दशमलव आठ करोड़, सी सत्ताईस दशमलव दो करोड़, डी बीस दशमलव छह करोड़, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प डी बीस दशमलव छह करोड़। हल, कंपनी बी की आय बराबर पच्चीस गुणा सात दशमलव दो बटे सौ प्लस सात दशमलव दो बराबर नौ करोड़। कंपनी ई की आय बराबर सत्तर गुणा छह दशमलव आठ शून्य बटे सौ प्लस छह दशमलव आठ शून्य बराबर चार दशमलव सात छह प्लस छह दशमलव आठ शून्य करोड़ बराबर ग्यारह दशमलव पाँच छह करोड़। इसलिए अभीष्ट अंतर बराबर सोलह दशमलव आठ प्लस नौ प्लस पाँच दशमलव चार प्लस सात दशमलव शून्य चार प्लस ग्यारह दशमलव पाँच छः प्लस दस दशमलव आठ माइनस कोष्ठक में बारह प्लस सात दशमलव दो प्लस तीन दशमलव छः प्लस चार दशमलव चार प्लस छः दशमलव आठ शून्य प्लस छः बराबर साठ दशमलव छः माइनस चालीस करोड़ बराबर बीस दशमलव छः करोड़। प्रश्न सत्रह, कंपनी ई का लाभ कंपनी सी की आय का प्रतिशत है। विकल्प ए एक सौ बीस प्रतिशत, बी अट्ठासी दशमलव एक चार प्रतिशत, सी नौ सौ प्रतिशत, डी चालीस प्रतिशत, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प बी अट्ठासी दशमलव एक चार प्रतिशत। हल, अभीष्ट प्रतिशत बराबर चार दशमलव सात छह गुणा सौ बटे पाँच दशमलव चार शून्य प्रतिशत बराबर अट्ठासी दशमलव एक चार प्रतिशत। प्रश्न अठारह, बी की आय कंपनी सी के व्यय से कितने प्रतिशत अधिक है? ए एक सौ पच्चीस प्रतिशत, बी एक सौ पचास प्रतिशत, सी तीस प्रतिशत, डी चौदह प्रतिशत, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प बी एक सौ पचास प्रतिशत। हल, अभीष्ट अधिक प्रतिशत बराबर नौ माइनस तीन दशमलव छः बटे तीन दशमलव छः गुणा सौ बराबर पाँच सौ चालीस बटे तीन दशमलव छः प्रतिशत बराबर एक सौ पचास प्रतिशत।
निर्देश प्रश्न 19 से 23। इस प्रश्न में दो समीकरण संख्या एक और दो दिए गए हैं। आपको दोनों समीकरणों को हल करना है और सही विकल्प चुनें तथा उत्तर इस प्रकार दें। A x greater than y, B x greater than और equal to y, C x smaller than y, D x smaller than और equal to y, E x equal to y या संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता। प्रश्न 19। समीकरण एक, एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस चार बराबर ज़ीरो। समीकरण दो, दस वाई स्क्वायर प्लस इक्यावन वाई प्लस छप्पन बराबर ज़ीरो। उत्तर ई, संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता। व्याख्या। समीकरण एक, एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस चार बराबर ज़ीरो। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा एक कोष्ठक में x plus दो, दूसरे कोष्ठक में x plus दो बराबर ज़ीरो, इसलिए x बराबर माइनस दो, x बराबर माइनस दो। समीकरण दो, दस वाई स्क्वायर प्लस इक्यावन वाई प्लस छप्पन बराबर ज़ीरो। हल करने पर हमें प्राप्त होगा एक कोष्ठक में पाँच वाई प्लस आठ, दूसरे कोष्ठक में दो वाई प्लस सात बराबर ज़ीरो, इसलिए y बराबर माइनस आठ बटे पाँच माइनस सात बटे दो, इसलिए संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता। उत्तर ई। प्रश्न बीस, समीकरण एक, एक्स स्क्वायर प्लस अठारह एक्स प्लस पैंसठ बराबर ज़ीरो। समीकरण दो, पंद्रह वाई स्क्वायर प्लस चार वाई माइनस पैंतीस बराबर ज़ीरो। उत्तर सी, एक्स स्मॉलर देन वाई। व्याख्या। समीकरण एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस अठारह एक्स प्लस पैंसठ बराबर ज़ीरो, इसलिए हल करने पर एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस पैंसठ बराबर ज़ीरो। हल करेंगे और हमें प्राप्त होगा एक कोष्ठक में x plus पाँच, दूसरे कोष्ठक में x plus तेरह बराबर ज़ीरो, इसलिए x बराबर माइनस पाँच माइनस तेरह। समीकरण दो, पंद्रह वाई स्क्वायर प्लस चार वाई माइनस पैंतीस बराबर ज़ीरो, इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा एक कोष्ठक में तीन वाई प्लस पाँच बराबर ज़ीरो, दूसरे कोष्ठक में पाँच वाई माइनस सात बराबर ज़ीरो, इसलिए y बराबर माइनस सात बटे पाँच कॉमा माइनस पाँच बटे तीन। स्पष्ट है y greater than x। उत्तर सी। प्रश्न 21। समीकरण एक, एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स प्लस पच्चीस बराबर ज़ीरो। समीकरण दो, वाई स्क्वायर प्लस उनतीस वाई प्लस एक सौ नब्बे बराबर ज़ीरो। हल। समीकरण एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स प्लस पच्चीस बराबर ज़ीरो। हल करने पर x बराबर माइनस पाँच माइनस पाँच। समीकरण दो, वाई स्क्वायर प्लस उनतीस वाई प्लस एक सौ नब्बे बराबर ज़ीरो। हल करने पर y बराबर माइनस दस माइनस उन्नीस। स्पष्ट है x greater than y। उत्तर ए। प्रश्न बाईस। समीकरण एक, एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स माइनस चालीस बराबर ज़ीरो। समीकरण दो, वाई स्क्वायर प्लस अठारह वाई माइनस चालीस बराबर ज़ीरो। उत्तर ई, एक्स बराबर वाई या संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता।
व्याख्या, समीकरण एक, एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स माइनस चालीस बराबर ज़ीरो, हल करने पर x बराबर दस माइनस चार। समीकरण दो, वाई स्क्वायर प्लस अठारह वाई माइनस चालीस बराबर ज़ीरो, हल करने पर y बराबर दो कॉमा माइनस बीस। स्पष्ट है, संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता। प्रश्न तेईस, समीकरण एक, एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस छियासठ बराबर ज़ीरो, समीकरण दो, पच्चीस वाई स्क्वायर प्लस पैंसठ वाई प्लस बयालीस बराबर ज़ीरो। उत्तर ई, एक्स बराबर वाई या संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता। हल, समीकरण एक है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस छियासठ बराबर ज़ीरो, इसलिए x बराबर छः कॉमा माइनस ग्यारह। समीकरण दो, पच्चीस वाई स्क्वायर प्लस पैंसठ वाई प्लस बयालीस बराबर ज़ीरो, हल करने पर y बराबर माइनस सात बटे पाँच कॉमा माइनस छः बटे पाँच। स्पष्ट है, संबंध स्थापित नहीं किया जा सकता। निर्देश प्रश्न 24 से 28। निम्न ग्राफ का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ग्राफ में चार विभिन्न माह में चार मुख्य नदियों के पानी का स्तर मीटर में दर्शाया गया है। नदी ए, जून एक सौ छियानवे, जुलाई 205, अगस्त 230, सितंबर 212। नदी बी, जून 202, जुलाई 224, अगस्त 211, सितंबर 207। नदी सी, जून एक सौ छियानवे, जुलाई 210, अगस्त 230, सितंबर एक सौ चौरासी। नदी डी, जून 146, जुलाई 200, अगस्त 235, सितंबर 219। प्रश्न 24। यदि जुलाई में नदी ए के पानी का स्तर 20 प्रतिशत कम हो गया हो तो जुलाई में नदी ए के पानी का स्तर क्या होगा? विकल्प ए एक सौ छप्पन मीटर, बी एक सौ बासठ मीटर, सी एक सौ चौंसठ मीटर, डी एक सौ बावन मीटर, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प सी एक सौ चौंसठ मीटर। हल, अभीष्ट पानी का स्तर बराबर 205 गुणा अस्सी बटे सौ मीटर बराबर एक सौ चौंसठ मीटर। प्रश्न 25, कौन सी नदी में और कौन से माह में क्रमशः पानी का स्तर उच्चतम है? ए अगस्त में नदी सी, बी सितंबर में नदी डी, सी जुलाई में नदी बी, डी अगस्त में नदी डी, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प डी अगस्त में नदी डी। प्रश्न 26, सभी चार महीनों को मिलाकर नदी ए का औसत पानी का स्तर क्या है?
ए दो सौ चौबीस दशमलव पाँच शून्य मीटर, बी दो सौ बारह दशमलव दो पाँच मीटर, सी दो सौ दस दशमलव सात पाँच मीटर, डी दो सौ बाईस दशमलव दो पाँच मीटर, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प सी दो सौ दस दशमलव सात पाँच मीटर। हल, अभीष्ट औसत पानी का स्तर बराबर एक सौ छियानवे प्लस दो सौ पाँच प्लस दो सौ तीस प्लस दो सौ बारह बटे चार बराबर आठ सौ तैंतालीस बटे चार मीटर बराबर दो सौ दस दशमलव सात पाँच मीटर। प्रश्न सत्ताईस, यदि सभी चारों नदियों के खतरे का स्तर 215 मीटर से अधिक है तो किस नदी ने अगस्त में खतरे के स्तर को पार नहीं किया, परंतु जुलाई में खतरे के स्तर को पार किया? विकल्प ए, नदी ए, बी, नदी बी, सी, नदी सी, डी, नदी डी, ई, इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी, नदी बी। प्रश्न 28 सितंबर में नदी सी के स्तर तथा जून में नदी बी के पानी के स्तर के मध्य क्रमशः अनुपात क्या था? ए इक्यानवे अनुपात एक सौ एक, बी चौरानवे अनुपात एक सौ एक, सी इक्यावन अनुपात एक सौ तीन, डी इकतीस अनुपात एक सौ एक, डी बयानवे अनुपात एक सौ एक। सही उत्तर है विकल्प बी बयानवे अनुपात एक सौ एक। हल, अभीष्ट अनुपात बराबर एक सौ चौरासी बटे दो सौ दो बराबर बयानवे बटे एक सौ एक बराबर बयानवे अनुपात एक सौ एक। प्रश्न उनतीस, एक नाव द्वारा अनुप्रवाह में 117 किलोमीटर यात्रा करने में लिया गया समय 9 घंटे है तथा धारा की गति नाव की गति के समान है। नाव द्वारा प्रतिप्रवाह में दो घंटे में जाने पर तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। ए बत्तीस किलोमीटर, बी चौदह किलोमीटर, सी सत्रह किलोमीटर, डी बीस किलोमीटर, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। हल, धारा की गति बराबर नाव की गति, अतः दो घंटे में नाव वहीं पर खड़ी रहेगी। प्रश्न तीस, स्मिता की आयु का उसकी मां की आयु से क्रमशः अनुपात तीन अनुपात सात है तथा उनकी आयु में अंतर बत्तीस वर्ष है। चार वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? ए चार अनुपात उन्नीस, बी पाँच अनुपात चौदह, सी तीन अनुपात बीस, डी सात अनुपात पंद्रह, ई तीन अनुपात आठ। सही उत्तर है विकल्प डी सात अनुपात पंद्रह। हल, माना स्मिता और उसकी मां की आयु क्रमशः तीन एक्स व सात एक्स वर्ष हो। प्रश्नानुसार सात एक्स माइनस तीन एक्स बराबर बत्तीस, इसलिए चार एक्स बराबर बत्तीस, एक्स बराबर आठ। अभीष्ट अनुपात बराबर तीन गुणा आठ प्लस चार बटे सात गुणा आठ प्लस चार बराबर अट्ठाईस बटे साठ बराबर सात बटे पंद्रह अनुपात सात अनुपात पंद्रह।
प्रश्न इकतीस। एक ऑफ़िस में पुरुष और स्त्री कर्मचारियों की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात तीन है। इस ऑफ़िस में इंजीनियर और मैनेजर हैं। यदि पुरुष कर्मचारियों का तीस प्रतिशत मैनेजर हैं और स्त्री कर्मचारियों का चालीस प्रतिशत इंजीनियर हैं तो कंपनी में इंजीनियर की संख्या से कर्मचारियों की कुल संख्या का अनुपात क्या है? ए, सैतालीस अनुपात तैतालीस, बी, तैंतीस अनुपात पचास, सी, सैतालीस अनुपात अस्सी, डी, बावन अनुपात पिछहत्तर, ई, दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प सी, सैतालीस अनुपात अस्सी। हल, माना ऑफ़िस में पुरुष कर्मचारी व स्त्री कर्मचारी क्रमशः पाँच एक्स व तीन एक्स हों तो इंजीनियरों की कुल संख्या बराबर पाँच एक्स गुणा सत्तर बटे सौ प्लस तीन एक्स गुणा चालीस बटे सौ बराबर सैतालीस एक्स बटे दस, अभीष्ट अनुपात बराबर सैतालीस एक्स बटे आठ एक्स गुणा दस बराबर सैतालीस अनुपात अस्सी। प्रश्न बत्तीस, एक सौ पचास लीटर के एक मिश्रण में दूध से पानी का अनुपात दो अनुपात एक है। पानी की कितनी मात्रा इस मिश्रण में मिलानी होगी जिससे दूध से पानी का अनुपात एक अनुपात दो क्रमशः बनाया जाए? ए 145 लीटर, बी 160 लीटर, सी 180 लीटर, डी 150 लीटर, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प डी 150 लीटर। हल, माना दूध व पानी की मात्रा क्रमशः दो एक्स लीटर व एक्स लीटर हो तो मिश्रण में दूध बराबर दो गुणा एक सौ पचास बटे तीन बराबर सौ लीटर, मिश्रण में पानी बराबर पचास लीटर। माना पानी की ए लीटर मात्रा मिश्रण में मिलाने पर सौ बटे पचास प्लस ए बराबर एक बटा दो, इसलिए दो सौ बराबर पचास प्लस ए, ए बराबर एक सौ पचास लीटर। उत्तर डी। प्रश्न तैंतीस, एक बस की औसत गति एक कार की औसत गति की तिहाई पांचवी है, जो कि पैंसठ घंटों में 3250 किलोमीटर तय करती है। बस की औसत गति क्या है? ए 30 किलोमीटर प्रति घंटा, बी 20 किलोमीटर प्रति घंटा, सी 35 किलोमीटर प्रति घंटा, डी 36 किलोमीटर प्रति घंटा, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प ए 30 किलोमीटर प्रति घंटा। हल, कार की औसत गति बराबर तीन हजार दो सौ पचास बटे पैंसठ बराबर पचास किलोमीटर प्रति घंटा, इसलिए बस की औसत गति बराबर पचास गुणा तीन बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बराबर तीस किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न चौंतीस, मेहुल ने एक वस्तु रुपए पाँच हजार छह सौ पच्चीस में बेची और पच्चीस प्रतिशत की एक हानि प्राप्त की। उस वस्तु पर 25 प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे क्या दाम में बेचा जाना चाहिए? ए नौ हजार तीन सौ पिछहत्तर, बी नौ हजार तीन सौ सत्तावन, सी नौ हजार सात सौ तिरपन, डी नौ हज़ार पाँच सौ तिहत्तर, ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प ए नौ हज़ार तीन सौ पिछहत्तर। हल, वस्तु का क्रय मूल्य बराबर पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस गुणा सौ बटे पिछहत्तर बराबर रुपये पिछहत्तर सौ। इसलिए अभीष्ट विक्रय मूल्य बराबर रुपये सात हज़ार पाँच सौ गुणा एक सौ पच्चीस बटे सौ बराबर रुपये नौ हज़ार तीन सौ पिछहत्तर। प्रश्न पैंतीस। एक व्यक्ति ने खाने पर अपनी आय का एक बटा तीन खर्च किया। उसने आय का शेष कपड़ों और किताबों पर खरीदने में क्रमशः चार अनुपात एक के अनुपात में व्यय किया। उसने किताबों पर रुपए चौबीस सौ व्यय किए। आदमी के कुल आय ज्ञात कीजिए। ए रुपए अठारह हज़ार, बी रुपए चौबीस हज़ार, सी रुपए बारह हज़ार, डी रुपए चौदह हज़ार। ई दिए गए विकल्पों के अतिरिक्त अन्य। सही उत्तर है विकल्प ए रुपए अठारह हज़ार। हल, माना व्यक्ति की कुल आय रुपए एक्स हो तो प्रश्नानुसार खाने पर व्यय करने के बाद शेष आय बराबर रुपए दो एक्स बटे तीन। माना कपड़ों और किताबों पर व्यय क्रमशः रुपए चार ए तथा रुपए ए हो तो ए बराबर रुपए चौबीस सौ। व्यक्ति की अभिष्ट कुल आय बराबर रुपए चौबीस सौ गुणा पाँच गुणा तीन बटे दो बराबर रुपए अठारह हज़ार। प्रश्न पत्र समाप्त। पृष्ठ एक सौ बयासी। पुस्तक में पृष्ठ एक सौ बयासी और पृष्ठ एक सौ तिरासी पर इस प्रश्न पत्र के हलों को दर्शाया गया है, जिन्हें प्रश्नों के साथ रिकॉर्ड कर लिया गया है। पृष्ठ एक सौ चौरासी।